लड़की नहीं नहीं पकड़ना नहीं, पकड़ना नहीं, बस बस।
नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो के अंदर। आज का जो वीडियो है इसके अंदर हम इसके लिए एक खिलौना लेके आए हैं, उसको अनबॉक्स करने वाले हैं। और जो वीडियो का टाइटल है उससे आपको पता ही लग गया होगा कि हम किस खिलौने का यहाँ पे अनबॉक्स और रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं यहाँ पे जो ये सेंटी की तरफ से toy train है, जो कि उन्नीस पीसेस की toy train है। क्या क्या फीचर्स हमें इसके अंदर मिलते हैं। तो सबसे पहले मैं बॉक्स की बात करूँ तो कुछ ऐसा बॉक्स मिलता है हमें ये centy toy train का, और यहाँ लिखा हुआ है कि हाई टॉर्क व्हील और हाई स्पीड है और विथ एल ई डी ग्लोइंग, मतलब इसमें जो हेडलाइट है वो भी है। ये थ्री प्लस एज ग्रुप का जो है टॉय है और ये उन्नीस पीस इसके अंदर है। और साइडों में मैं बात करूँ तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है, मेंशन है कि ये बैटरी ऑपरेटेड है जो है toy train है। पीछे की साइड बात करूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है इस तरह से जो है सेल लगाने हैं इसको अनस्क्रू करके, और डबल एज की जो दो बैटरी है वो लगेगी इसमें, और ट्रैक को किस तरह से करना है, और यहाँ पे जो जॉइंट है, जो बोगीज के बीच में जॉइंट है वो है बॉल सॉकेट जॉइंट। यहाँ पे जो इसकी एम आर पी है वो दी हुई है एक हज़ार दस रुपये। तो बिना किसी देरी के इस बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं। वाह, बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे जो बोगीज़ हैं कुछ इस प्रकार से हैं, और बोगीज़ के ऊपर जो डिटेल है वो काफ़ी बढ़िया लग रही है। बिल्कुल हल्का लाइट वेट जो है प्लास्टिक यूज़ किया हुआ है, और अंदर से आप देख सकते हैं कि जो बोगीज़ हैं बिल्कुल खोखली है, और जो ये व्हील्स हैं ये भी काफ़ी हल्के से ही लगाए हुए हैं। वजन को काफ़ी लाइट रखने की कोशिश करी गई है, क्योंकि यहाँ पे एक दो तीन और चार चार यहाँ पे बोगीज़ हैं। और इंजन जो मेन ट्रेन का लोकोमोटिव है वो ये मेन लोकोमोटिव है, तो की पावर के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे चारों जो बोगीज हैं उनको बिल्कुल लाइट वेट रखा गया है। यहाँ पे जो इंजन है, यहाँ पे आप देखिए इंजन की जो डिटेल्स है वो काफ़ी बढ़िया है। मतलब जो इंडियन रेलवे है, इंडियन ट्रेन है, उसके अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जो है इंजन है। और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं मेड इन इंडिया की यहाँ पे जो है ब्रांडिंग है, सेंटी टॉयज की ब्रांडिंग है। और जो लोकोमोटिव है उसके जो व्हील्स हैं वो काफ़ी रेडी है, मतलब काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे ग्रिप के लिए यहाँ पे रबर दिया हुआ है ताकि जो ट्रैक पे है उस पर चिपक के चले। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो व्हील्स है उनके अंदर ग्रूव दिया हुआ है। यहाँ जो लोकोमोटिव है उसके फ्रंट पे यहाँ पे आप देख सकते हैं L E D glowing L E D bulb दिया हुआ है, जो कि ट्रेन चलती है तो ये ग्लो करता है। यहाँ पे पीछे की साइड ये टोइंग जो बॉल सॉकेट टोइंग है वो दिया हुआ है।
यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है जिसको अनस्क्रू करके बैटरीज हैं, जो डबल ए साइज़ की बैटरीज हैं वो इंस्टॉल करनी है। और यहाँ पे जो डिटेल देख सकते हैं आप, ऊपर जो हॉर्न है वो भी काफ़ी प्यारे लग रहे हैं। इसकी लेंथ है जो आप मेरे हाथ के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बाकी लोकोमोटिव की जो लेंथ है मैं आपको एक बार स्केल के थ्रू दिखाऊं तो ये ऑलमोस्ट जो लोकोमोटिव की लेंथ है वो लगभग चौदह सेंटीमीटर के आसपास है। और जो एक बोगी है उसकी जो लेंथ है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे दस सेंटीमीटर के आसपास है। तो इन चारों पांचों के अलावा यहाँ पे आपको देखिए जो है ट्रैक मिलते हैं। ट्रैक के यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार चार जो पीस है वो स्ट्रेट ट्रैक के हैं। और इनकी जो लेंथ है, पीस की लेंथ यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग अट्ठारह सेंटीमीटर के आसपास है। है वो कर्व ट्रैक के यहाँ पे पाँच पाँच पीस, मतलब पाँच और पाँच है, मतलब दस टोटल दस कर्व ट्रैक के पीस मिलते हैं। तो चलिए फटाफट फिर मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ और आपको रन करके दिखाते हैं कुछ बढ़िया से सिनेमैटिक शॉट। तो जो ट्रैक है, ट्रैक को कुछ लॉक करने के लिए ऐसा करना पड़ता है कि इन दोनों के साइड पे यहाँ पे देखिए इस टाइप से लॉक दिए हुए हैं टाइप से, और इसको प्रेस कर देना है। ये देखो बस ये इस टाइप से हो गया और इसको खोलने के लिए ऐसे खींचना खुल जाएगा।
अंदर अंदर। लड़की नहीं नहीं पकड़ना नहीं, पकड़ना नहीं।
बस बस।
ये कुछ सीन थे और कुछ ऐसी थी ये toy train. तो इसको यूज़ करने के बाद जो मेरे को थोड़ी सी इसमें कमी महसूस हुई, एक तो ये जो ट्रेन है बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करती। ये जो toy train है इसके अंदर अगर साउंड और डाल दिया जाए तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। इसको रिमोट से ऑपरेट करने के लिए, मतलब एक इसमें जो स्पीड है वो भी कम ज़्यादा करने के लिए भी कुछ होना चाहिए, क्योंकि एक ये कांस्टेंट स्पीड से लगातार भागती रहती है ताकि बैटरी ड्रेन ना हो जाए। ये जो मुझे ऑनलाइन है ये मुझे पड़ी है लगभग साढ़े सात सौ रुपये की। ये डिफरेंट डिफरेंट ऑफर्स में चलती रहती है। तो ये थी जो toy train, और मैंने और लकी ने काफ़ी इन्जॉय किया, मतलब काफ़ी मज़े आए इस ट्रेन को चलाने में। कैसा लगा? कैसा लगा?
क्या?
ये क्या है? क्या है ये?
क्यों?
ट्रेन। काफ़ी बढ़िया खिलौना है, मतलब बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। इसको मत पकड़।